नमस्कार मेरे भाइयों, स्वागत है आपका हमारे चैनल caroctane पर। दोस्तों, जैसे कि आप सब जानते ही हो कि मारुति कंपनी अपनी नई जनरेशन celerio को लेकर काफ़ी टाइम से काम कर रही है और कुछ दिन पहले तो इसकी एड शूट के दौरान कुछ इमेजेस भी सामने आई थी जिसमें इसे क्लियरली देखा गया था, जहां पर ये रेड और ब्लू कलर में दिखाई दी थी। और ऐसा कहा जा रहा था काफ़ी टाइम से कि इसे दिवाली से पहले लॉन्च कर दिया जाएगा, लेकिन अब बुरी खबर यह है कि मारुति कंपनी ने कंफर्म किया है कि कंपनी इसे दिवाली पर ना लॉन्च करके इसे इस साल दिसंबर के एंड तक लॉन्च करेगी। और कंपनी ने इसकी लॉन्चिंग को लेट होने का कारण इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट की कमी को बताया है, जिसकी वजह से इसकी लॉन्चिंग को टाल दिया गया है। बता दें कि कंपनी ने दूसरी बार इसकी लॉन्चिंग को पोस्टपोन किया है, क्योंकि सबसे पहले कहा जा रहा था कि इसे मई में लॉन्च कर दिया जाएगा, फिर बाद में ये कहा गया कि इसे इस साल के फेस्टिवल सीजन के दौरान इंडियन कार मार्केट में उतारा जाएगा और अब फिर से इसकी लॉन्चिंग डेट बढ़ा दी गई है। सो ये उन लोगों के लिए थोड़ा मुश्किल हो जाएगा जो कि फेस्टिवल सीजन के दौरान इसे लेना चाहते थे। अब देखिए, सिर्फ ऐसा नहीं है कि इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट की कमी की वजह से सिर्फ celerio की लॉन्चिंग को ही पोस्टपोन किया गया है, बल्कि महिंद्रा स्कॉर्पियो के साथ भी यही सीन होता रहा है, जिसकी वजह से महिंद्रा कंपनी ने भी स्कॉर्पियो की लॉन्च डेट को कंपनी लगातार आगे बढ़ाती जा रही है। खैर, celerio की बात करें तो इसे advance version of Heartect platform पर बनाया जाएगा और इसमें आपको सेम वही मौजूदा मॉडल में मिलने वाला 1 लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा, जो कि 68 PS की पावर और 91 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता है। और इसके अलावा ऐसा कहा जा रहा है कि इसमें आपको वैगनआर में मिलने वाला 1.2 लीटर का इंजन भी कंपनी इसमें ऑफर कर सकती है और CNG version तो डेफिनेटली इसमें आएगा ही आएगा। जहाँ तक बात है इसमें होने वाले डिजाइन चेंजेस की, तो जैसे कि आप सबको पता ही है कि एक नया जनरेशन रहने वाला है, तो इसमें आपको इंटीरियर और एक्सटीरियर में काफी सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे। इसमें मिलने वाले फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले की कनेक्टिविटी वाला एक touch screen infotainment system, steering mounted controls, automatic climate control, rear parking camera with rear parking sensor जैसे कई सारे स्मार्ट फीचर्स कंपनी इसमें ऑफर करेगी। और बात की जाए इसके एक्सपेक्टेड प्राइस की, तो इसका एक्सपेक्टेड प्राइस 4.65 लाख रुपए से लेकर 6 लाख रुपीस एक्स शोरूम दिल्ली के बीच रखा जा सकता है। सो बस दोस्तों, आज की इस वीडियो में तो इतना ही। और अगर आप इस कार रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन और कार रिव्यूज मिस आउट नहीं करना चाहते तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इसी के साथ मिलते हैं आपसे एक और नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and drive safe.